आइए दोस्तों, आज बना लेते हैं मटर से एक नई रेसिपी, बिल्कुल नई यूनिक रेसिपी बना रही हूँ। तो इसके लिए एक पैन में दो कटोरी मैंने पानी ले लिया है। पानी जब थोड़ा अच्छे से गर्म हो जाए, इसमें मैंने नमक डाला है, आधे चम्मच नमक, थोड़ी सी कुटी लाल मिर्च डालेंगे, स्वाद के लिए है, ये ऑप्शनल है, ये आपका मन हो तो डालें। पानी जब खूब अच्छे से खौलने लगेगा तो इसमें थोड़ी सी धनिया डाल दी है हरी, और जब खौलने लगे तो इसमें मैं सूजी मिला दूँगी। एक कटोरी सूजी लिया है मैंने और इसको बहुत धीरे धीरे से डालती जाऊँगी, चला चला करके और मिलाती जाऊँगी। इस तरह से ये देखिए गाढ़ा होता जाएगा और सूजी जो है पूरा पानी धीरे धीरे सोख लेगी अपने में। और ये देखिए इस तरह से ये तैयार हो जाएगा बिल्कुल हलवे की तरह से। और इसको चलाते रहेंगे, धीमी आंच कर देंगे जिससे चिपके ना, जले ना। और ये चलाते चलाते हम इसका पानी अच्छे से सुखा लेंगे और ये बिल्कुल एक डो की तरह से तैयार हो जाएगा। ये देखिए पानी इसका सूख चुका है अच्छे से और मैं इसको चला चला करके इसको सुखा लूँगी। अब ये पूरी तरह से सूख चुका है पानी और बस थोड़ा सा ठंडा हो जाए, इसको मैंने ढककर दो मिनट के लिए छोड़ दिया है। अब इधर एक मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने एक कटोरी हरी मटर ली है, थोड़ी सी हरी मिर्च, लहसुन और हरी धनिया। बिना पानी डाले इसको मैं पीसूँगी। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने बेसन ले लिया है। बेसन को मैंने दो चम्मच बेसन लिया है और इसी में मिक्स कर लिया है। बिना पानी डाले इसको मैं पीस लूँगी। ये देखिए इस तरह से ये पूरा तैयार हो गया एक पेस्ट जैसा, बिना पानी डाले सूखा सा पेस्ट हो गया ये। अब मैं इसमें नमक, थोड़ा सा हींग और थोड़ा गरम मसाला मिक्स कर दूँगी अच्छे से। इसके बाद जो डो है वो पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब मैं हाथ में थोड़ा सा तेल लगा करके इसको गूँथूँगी। गूँथने पे ये बहुत अच्छे से आटे की तरह से बन जाता है। ये देखिए इस तरह से हल्का सा घी या तेल कुछ भी हाथ में लगा करके, और ये गर्म ही है, बहुत ज़्यादा गर्म है अभी, तो इसको मैं थोड़ा सा किनारे निकाल लूँगी और इसको अच्छे से गूँथ लूँगी। अब इस जो मैंने चकला और बेलन लिया है इस पर भी अच्छे से ग्रीसिंग कर लूँगी जिससे ये इस पर चिपके ना। अब यहाँ पर छोटी सी लोई लेकर ले करके मैं एक पूड़ी के आकार का इसको बेल लूँगी। अब जो मैंने, अब देखिए किनारे से इसमें एजेस निकल गए हैं। अगर आपको बिल्कुल परफेक्ट ऐसे गोल सा चाहिए तो कटोरी से ऐसे कट कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी गोल पूड़ी की तरह से बना सकते हैं। मैंने इसको कट कर लिया है, बिल्कुल एक बराबर की सब बनेंगी पूड़ियाँ, इसलिए मैंने इसको कट कर लिया है।
ये देखिए, अब जो मैंने पेस्ट तैयार किया था मटर का, उसको मैं इसमें इस तरह से भर दूंगी और इस तरह से किनारे से दबा करके बिल्कुल गुजिया की तरह से इसका शेप दे दूंगी। इसी तरह से मैं सभी पूड़ियों में मटर का जो बैटर था उसको भर लूँगी। ये देखिए, बिल्कुल ये फरे की तरह से बन जाएगा, जो हम लोग farra या गोजा जो आपके यहाँ बोलते हैं उस तरह से। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगर मेरी रेसिपी आपको ज़रा भी पसंद आ रही होगी तो लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा। दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और इस तरह से करके मैंने सारी पूड़ियाँ भर ली हैं मटर से और सब बन के तैयार हो गई हैं। ये देखिए, बहुत ही आसानी से ये बन जाता है, बहुत ही हेल्दी और पौष्टिक नाश्ता ये बन के तैयार हो जाता है। दोस्तों बिल्कुल यूनिक नाश्ता है, आप इस तरह से बना के रख लीजिए, अपने दोस्त कुछ या आपके मेहमान आए तो आप उनको खिला सकते हैं। इस तरह से मैंने एक नीचे पानी रख दिया है, अगर आपके पास स्टीमर हो तो आप उसमें भी स्टीम कर सकते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा तेल की ग्रीसिंग कर दी थी इस मैंने इस बर्तन में, जाली वाले बर्तन में, और सभी फरे को इसमें मैंने रख दिया है। अब हम इनको 10 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट के बाद सभी देखिए अच्छे से स्टीम हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे से पक चुकी हैं। अब यहाँ पर एक मैंने कढ़ाई ले ली है साइड में, उसमें तेल गरम कर लिया सरसों का, उसमें राई का तड़का दिया है, करी पत्ता, हरी मिर्च डाली है और थोड़ा सा यहाँ पर मैं सफ़ेद तिल ऐड करूँगी। इसको अच्छे से भून लेने के बाद इसके बाद जो फरे थे मैंने इनको दो दो पीस में ऐसे कट कर लिया है और फिर इसको मैं इसमें भून लूँगी। इसको ज़्यादा चलाएंगे नहीं क्योंकि थोड़ा सॉफ्ट है ये, तो इस तरह से मैं करके इसको टॉस कर लूँगी। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये तैयार हो जाता है और बहुत ही हेल्दी और tasty nasta है। आप सुबह शाम जब भी चाहिए इसको बना सकते हैं और बना के एंजॉय कर सकते हैं। ये बन कर के बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया। थोड़ा सा इसको मैं और लाल कर लूँगी। ये देखिए लाल करने से क्या होगा, थोड़ा क्रिस्पीपन आ जाता है, बहुत ही अच्छा लगता है, थोड़ा क्रिस्पी क्रिस्पी सा, क्रंची सा। तो इसको मैं थोड़ी देर के लिए छोड़ दी हूँ और ये लाल हो जाने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसको कट ना करें और डीप फ्राई भी कर सकते हैं, वो भी एक अच्छा सा फ्लेवर देगा। और ये अच्छे से बन के फरे तैयार हो गए हैं। अब इनको मैंने हरी चटनी के साथ सर्व किया था, बहुत ही tasty लगा था। सर्व करते समय आप इसमें थोड़ा सा चाट मसाला ऊपर से छिड़क दीजिए, उसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। बहुत ही tasty फरे बन करके हरी मटर के सूजी वाले फरे बन के तैयार हो गए हैं दोस्तों। अब ये देखिए मैंने इस पे चाट मसाला छिड़क दिया है, बहुत ही अच्छा ये टेस्ट दे रहा था। और Doston Agar aapko pasand aayi हो तो लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा।